हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब। स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएँगे घर के ही कुछ सामान से ऐसा मज़ेदार चटपटा नाश्ता जिसके आगे samosa, कचौरी, spring roll भी फीका लगेगा। तो चलिए recipe शुरू कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक ग्राइंडर जार लिया है और इसमें हम खड़ा धनिया दो चम्मच डाल देंगे और इसमें हमने सात से आठ काली मिर्च ली है, एक चौथाई टीस्पून हमने यहाँ पे सौंफ ली है, दो लौंग ली है, उसे हम दरदरा पीस लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने पीस लिया है। अब यहाँ पे हमने एक बोल लिया है और इसमें हमने दो कटोरी छान कर मैदा लिया है। आप इसकी जगह आटा भी ले सकते हो। अब इसमें एक चौथाई टीस्पून अजवाइन को हाथ से इस तरह से क्रश करके डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पे हमने घी लिया है, आप इसकी जगह रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने चार चम्मच घी डाला है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे सूखा ही इस तरह से। अगर आपको हमारी recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। और देखिए मोन अच्छे से हो गया है, मुट्ठी अच्छे से बंध रही है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस तरह से डो लगा लेंगे। ना ज़्यादा सख्त डो लगाना है और ना ज़्यादा सॉफ्ट लगाना है। तो देखिए इस तरह से हमने आटे को गूंद लिया है और इसे हम रेस्ट करने के लिए 20 मिनट के लिए हम रख देंगे। यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, इसमें हमने दो चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है और एक चौथाई टीस्पून हमने जीरा डाल दिया है और दो हरी मिर्च को इस तरह से बारीक काट लिया था, इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। एक बार आप ये इस नाश्ते को बना के देखिए, सच में samosa, कचौड़ी, पकौड़ी सब भूल जाएँगे। यहाँ पे हमने आलू को उबाल के रख लिया था, तो इस तरह से हाथ से तोड़ के डाल देंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। आलूओं को तोड़ते जाएँगे और इसे हम भूनते जाएँगे। अब यहाँ पे हमने अदरक को ग्रेट करके लिया, इसको भी हमने डाल दिया है और जो मसाला हमने पीसा था ना, उसको भी हमने डाल दिया है। आधा टीस्पून हमने यहाँ पे चाट मसाला डाला है, आप इसकी जगह आमचूर भी डाल सकते हो। और आधा टीस्पून हमने यहाँ पे गरम मसाला डाला है और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। आलूओं को तोड़ते जाएँगे और भूनते जाएँगे, आलू इससे हमारे अच्छे से भुन जाएँगे। और यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार लाल मिर्च डाली है, इसे भी मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इन्हें भून लेंगे। तो देखिए स्टफिंग देखिए कितनी शानदार लग रही है, चटपटी मज़ेदार हमारी स्टफिंग बन के तैयार हो जाएगी। यहाँ पे हमने नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार और इसे भी अच्छे से मिक्स करके हम आलूओं को भून लेंगे। तो आलू हमारे हो गए, इसमें हरा धनिया डाल देंगे, इसे हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। अब डो को देख लेते हैं। तो डो को हम एक मिनट अच्छे से इसे और गूँथ लेंगे। तो देखिए डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट बना है। इसमें से एक बड़ी लोई हम इस तरह से तोड़ लेंगे।
देखिए इस तरह से हमने कर लिया है, एक पेड़ा अच्छे से बना लिया है। अब इसे हम बेल लेंगे। इसमें हमने कोई सूखा आटा नहीं लगाया है, ये ऐसे ही अच्छे से बेल जाएगी। इतनी बड़ी पूड़ी हमने इस तरह से बेल ली है। तो देखिए थिकनेस देखिए, ना ज़्यादा मोटी रखनी है ना ज़्यादा पतली रखनी है। अब साइड के हम इस तरह से किनारे हटा देंगे और बीच से इस तरह से हम काट लेंगे। ये नाश्ता आप सुबह आसानी से बना सकते हो। आलू की स्टफिंग बना के शाम को रख लें। आलूओं को इस तरह से हमने करके इस पे रख दिया है। देखिए इस तरह से। अब हम स्लरी को साइड से लगा देंगे जिससे ये खुले नहीं नाश्ता हमारा। इससे नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो इस तरह से अच्छे से फोल्ड कर लें। तो देखिए अच्छे से हमने फोल्ड कर लिया, चारों तरफ से अच्छे से बंद कर दिया है। देखिए इसी तरह से हम दूसरा बना के आपको दिखा रहे हैं। आलू की स्टफिंग को हाथ से इस तरह से हमने कर लिया है और साइड से हम इसमें स्लरी लगा देंगे और इसे अच्छे से टाइटली फोल्ड करेंगे। तो देखिए नाश्ता इस तरह से बन के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हमने ऑयल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो स्लरी में इस तरह से डिप कर लेंगे दोनों तरफ से, जिससे नाश्ता हमारा खुले नहीं, और पैन में डाल देंगे। गैस की फ्लेम ज़्यादा हाई ना रखें, नहीं तो ऊपर से सिक जाएगा और अंदर कुरकुरा नहीं होगा। तो इस तरह से दोनों तरफ से हमने डिप करके नाश्ता को हमने रख दिया। इस तरह से पैन को हिला देंगे जिससे ऑयल अच्छे से ऊपर तक पहुंच जाए। आप चम्मच से भी कर सकते हो, चम्मच से भी डाल सकते हो। तो इस तरह से हम पलट लेंगे। गैस की फ्लेम हमने लो टू मीडियम रखी है और बीच में हम हाई भी कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से अलट पलट कर हमने क्रिस्प होने तक इसे सेक लिया है। अगर ये मज़ेदार नाश्ता की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लें। तो देखिए नाश्ता सेक के तैयार हो गया है, कितना शानदार कलर आया है। देखिए इस तरह से हम नाश्ते को निकाल लिए हैं। तो इसे हम टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रहे हैं। ये आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो और टी टाइम में स्नैक्स के रूप में भी बना सकते हो। देखिए क्रंच देखिए इसका, तोड़ने से ही आपको पता चल रहा होगा अंदर सॉफ्ट है ऊपर क्रिस्पी है। एंजॉय करें, अपना ध्यान रखें। Take care, bye.